हेलो गोड इवनिंग गाईज कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छी होंगी मैं भी अच्छी हूं बाहर का मौसम दिखाते हैं आपको क्योंकि रात का टाइम है और यह देखो यहां बरफ पड़ रही है और मैं सिंकर टीशिट में बाहर आ गई हूं बहुत ठल लग रही है चलिए आपके लिए थोड़ा से व्यू ले लेते हैं पर अफ इसलिए नहीं ठीकती क्योंकि हम हमेशा देख लेते हैं अंदर बैटे बैटे ना ठंड लग रही थी हम यूट्यूब पे ना सर्वाइवल वीडियो देख रहे थे और ठंड फील हो रही थी बार-बार तो मैं बता था सच में बरफ रही है चलिए आपको दूसरे कैमरे से दिखाती हो अरे बापरे यह देखो यह देखो सामने देखा कि ना हलकी हलकी जैसे कॉटन नहीं होती है चोटी-चोटी कॉटन के टुकड़े गिर रहे होते ऐसे गिरती है बरफ और सफेद सफेद चोटी- गेख जाएगी है अरे उधर देखो वहां पर सामने कितनी बढ़ी है यहां वे इसलिए है क्योंकि मेरे घर के पास यह चीफिषा और प्यार यह पारे अब देखो यहां से लेकर वहां पेड़ी पेड़ा है इसलिए बर्फ यहां पर कमाती है इदर जादा आती है क्योंकि पेड़ नहीं है इदर और यह बाप रहे हैं यह देखो कितनी प्यारी लग रही है और हवा भी मेरी तरफ की है मेरी तरफ यहारी है यह सामने जो पेड़ है शायद आपको नहीं दिख रहा है इस वक्त लेकिन यह ना सूखा पेड़ा है इस पे बहुत अच्छी लगती है सुबा के वक्त मैं दिखाऊंगी आपको मुझे इस वक्त बहुत ठण लग रही है क्योंकि मैं सिंगल टी-शिट में हूँ क्योंकि मैं बिस्तर में थी ना एकदम से निकल के आगी हूँ इससे पहले मैं बीमार हो जाओ मैं चलती हूँ और यह देखो हवा भी इधर की होती है और सुबा तक काफी टिकी जाएगी मेरे को लग रही है जिस तरह से पढ़ रही है न और यह बाब और यह बहुत ठंड है चलिए आपके साथ यह वीडियो सुबा शियर करेंगे ताजा वीडियो ताजा बर्फ ताजा व्लॉग और ताजे दिन के साथ मैं सुबा दिखाऊंगे आपको व्यू कैसा है अभी फिल्हाल गूड नाइट मिलते हैं मॉर्णिंग में हेलो गूड मॉर्णिंग गाईज तो इस वक्त साथ बज़ रहे है और रात को बर्फ पड़ रही थी अभी हम एक साथ देखेंगे कितनी बर्फ पड़ी है मैंने दवाई खाया लिए बाई दिवे और करम पानी की बॉटल उबलने को रखिए वो बिस्तर में रखनी है क्योंकि ठंड बहुत है अब हम एक साथ देखेंगे कि बर्फ कितनी पड़ी है आई यह आपको भी दिखाते हैं और उसके बाद स्टार्ट करते हैं आज का दिन अरे वाह देखो तो यहाँ पर देखो हवा की विज़ा से यहाँ पर भी बर्फ चिपक गई भी हो कितना प्यारा है आगे चल के दिखाते हो अरे बबरे अरे बबरे बर्फ पड़ गई रही कि देखो रात भर लगी रही मैंने बोला था ना कि धीरे धीरे लगी रही तो अठक जाएगी अब टिक जाएगी यह देखो हवा थी ने अंदर की तरफ थी हवा दुर्वाजे के पास तक आ रही थी हवा उसके विज़ा से बर्फ पी आ रही थी तो देखो कैसे चिपक गई जंगले पर और यह देखो वाओ तो जी यह है आज का व्यू जो कि बहुत ही मस्त मस्त है और यह देखो इस मौसम को देख देखे मन नहीं भरता बहुत प्यारा लगता है मुझे अभी ब्लैकी को और वाइटी को खाना भी देना है वो आ जाए खाना तयार करके रखा है जैसे वो आ जाएंगे उनको खाना दे देंगे चलिए अभी मैं थोड़ा सा काम कर लेती हूं और आपकी ज जाएंगे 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 जाए कर लाय कि इमारी जए ढे सिल कमक कर अँर भाय का लाय कर व्बैंद के अएल्ग कर अपलत कर वाय को कर दो कर दो कि यहां हम बना रहे मिक्स वेज और यह हैं हमारी भुनी हुई सब्जी बनाके उसके बाद चाहि पेंगे अभी तिलहल मैंने ब्रश भी मिटे अभी मैं सब्जी बनाके ब्रश करके फिर चाहि पर आपसे मिलती है तो काई सब्जी बन चुकी है और सफाइ करने भी बाकी है और हमारा मूड बन गया है बर्श में गूमने का तो हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में तक तक के लिए मैं बहुत ध्यान रखेगा मैं चाहिए इंज्वाई कर रही हूं और आप मौसम इंज्वाई किजिए और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना क्यूंकि आने वाले वीडियो टूरिस्ट प्लेस का होगा हम तूरिस हुई हुई